बच्चों की शादी के रिश्ते आते हैं लेकिन कहीं पर भी बात नहीं बनती है, तो यह वीडियो आप जरूर देखें। माता पिता अपने बच्चों की शादी को लेकर के बहुत ज्यादा चिंतित हैं, परेशान हैं, तो यह वीडियो जरूर देखें। किसी भी शनिवार के दिन एक छोटा सा काम आपको करना होगा और आप देखेंगे इस प्रयोग का चमत्कार बहुत जल्दी आपके बेटा या बेटी के लिए मन के अनुरूप विवाह के लिए एक बहुत अच्छा प्रस्ताव आएगा और जल्दी से जल्दी शादी का रिश्ता पक्का हो जाएगा। प्रायः देखा जाता है कि कुछ लड़के लड़कियों की कुंडली में ऐसे दोष बने हुए होते हैं जिसके चलते आप जहां कहीं पर भी उनकी शादी के रिश्ते के लिए बात चलाते हैं, बात सफलता तक नहीं पहुंचती है। बार बार बातें चलती है और बार बार ब्रेक हो जाती है और निरंतर विवाह में देरी हो रही होती है, शादी की उम्र निकल रही होती है। ऐसी स्थिति में माता पिता बहुत ज्यादा परेशान हो जाते हैं, बहुत ज्यादा चिंतित हो जाते हैं। तो देखिए प्रिय दर्शकों, शनिवार के दिन का एक छोटा सा ऐसा प्रयोग है जो आपके बेटा या बेटी की कुंडली में बने बड़े से बड़े बंधन दोष को तत्काल खोल देगा। आपके बेटा या बेटी की कुंडली में चाहे पितृ दोष की वजह से, नजर दोष की वजह से, मांगलिक दोष की वजह से, गुरु चांडाल दोष की वजह से, काल सर्प दोष की वजह से या किसी भी प्रकार के ग्रह दोष के चलते शादी के रिश्ते के लिए आप जहां कहीं पर भी बात चला रहे हैं, बात सफलता तक नहीं पहुंच रही है, तो किसी भी शनिवार के दिन इस छोटे से कार्य को जरूर संपन्न करना, जल्दी से जल्दी शादी का रिश्ता निश्चित रूपेण पक्का हो जाएगा। किस प्रकार से इस प्रयोग विधि को संपन्न करना होगा जानकारी देने से पहले बता दूं, जो लोग पहले बार मेरा वीडियो देख रहे हैं और विशेषतः मैरिज से रिलेटेड बिल्कुल सटीक जानकारियां हमेशा प्राप्त करना चाहते हैं, जैसे आपकी शादी कब होगी, कहां होगी, कैसा जीवन साथी मिलेगा और जल्दी से जल्दी शादी का रिश्ता पक्का होने के लिए कौन कौन से चमत्कारिक उपाय आप कर सकते हैं, तो इस प्रकार की सटीक जानकारियां हमेशा प्राप्त करने के लिए आज ही जरूर सब्सक्राइब करिएगा आप jyotish guru ji YouTube channel को। सब्सक्राइब करने से आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा क्योंकि सब्सक्राइब करना आपके लिए बिल्कुल फ्री है, लेकिन कोई भी मेरा नया वीडियो आएगा सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिलेगा। आप आसानी से मेरे वीडियो देख सकते हैं, हमेशा मेरे साथ जुड़े रह सकते हैं। तो चलिए प्रिय दर्शकों, वह जल्दी शादी कराने वाला चमत्कारिक प्रयोग मैं आपको बता देता हूं। जब माता पिता के द्वारा बेटा या बेटी की शादी के लिए बार बार प्रयास किया जा रहा है और कहीं पर भी बात नहीं बन रही हो, तो ऐसी स्थिति में इस प्रयोग को जिस लड़का या लड़की का विवाह नहीं हो रहा वह स्वयं अपने लिए कर सकते हैं, नहीं तो माता पिता अपने बेटा या बेटी के निमित्त इस प्रयोग को संपन्न कर सकते हैं। क्या करना होगा, जिस किसी भी शनिवार से प्रारंभ कर रहे हैं, प्रातः जल्दी ब्रह्म मुहूर्त में उठ जाएं, 5:30-6 बजे के आसपास उठ जाएं, शौच आदि से निवृत्त होकर के धुले हुए स्वच्छ वस्त्र धारण कर ले और सर्वप्रथम घर के पूजा स्थान के समक्ष जाएं और अपना मनोभाव जो आपके घर के पूजा स्थान में विराजित देवी देवता हैं उनके चरणों में कामना करें, प्रार्थना करें अपने बच्चों के शीघ्र विवाह होने के लिए। जो मन का भाव है, मन की अर्जी है, वो आपके घर के पूजा स्थान के जो भी विराजित देवी देवता है उनके चरणों में रख दीजिए और एक घी का दीप प्रज्वलित कर दीजिए। उसके बाद आपका यह विशेष प्रयोग प्रारंभ होगा। उसके बाद आपको आसपास में कोई भी ऐसा मंदिर परिसर हो वहां पर जाना होगा जिस मंदिर परिसर में वृक्ष लगे हुए हों, यानी किसी भी मंदिर परिसर में लगे हुए वृक्ष के नीचे की मिट्टी लेकर के आनी है आपको थोड़ी मात्रा में। और कोई भी दिव्य वृक्ष हो, जैसे शमी का पौधा लगा हुआ है या सफेद आंकड़े का पौधा लगा हुआ है या आंवले का पौधा है, आम का पौधा है, पीपल का पौधा है या बरगद का पौधा है या केले का पौधा लगा हुआ है, इनमें से कोई भी पौधा किसी मंदिर परिसर में लगा हुआ है और आप ऐसे पौधे के नीचे की मिट्टी लेकर के आते हैं तो बहुत ज्यादा अच्छा रहेगा। आप थोड़ी मिट्टी लेकर के घर आ जाएं और एक कटोरी में उस मिट्टी को आप ले लीजिए, उस मिट्टी को कटोरी में भर लीजिए और उस कटोरी में जो मिट्टी भरी है उस मिट्टी के ऊपर गंगा जल का छींटा मार दीजिए। उसके पश्चात आप उस कटोरी को घर के पूजा स्थान में रख दीजिए और उस कटोरी के ऊपर आपको एक घी का दीप प्रज्वलित करना है। आप मिट्टी का दीपक ले सकते हैं या आपके पास जो भी उपलब्ध हो कोई भी दीपक ले लें, उसमें फूल वाली बत्ती बना करके और एक घी का दीप प्रज्वलित करके जो आपकी मनोकामना उसका बार बार चिंतन करें श्री हनुमान जी महाराज के चरणों में कि हे हनुमान जी महाराज, मेरे बेटा या बेटी के विवाह में जो बाधा है, रुकावट है, वो जल्दी से जल्दी दूर हो जाए, इसके निमित्त इस प्रयोग को मैं संपन्न कर रहा हूं या कर रही हूं। विशेषतः हनुमान जी महाराज से प्रार्थना करें, भगवान भोलेनाथ से प्रार्थना करें, महादेव से, देवाधिदेव महादेव के चरणों में आप प्रार्थना कर लीजिए। और जो बार बार आपका मन का भाव है बच्चों का शीघ्र विवाह होने के लिए, या बच्चा या बच्ची स्वयं कर रहे हैं तो अपनी जल्दी से जल्दी शादी होने के लिए, उसको बार बार अपने विचारों में उस बात को अंदर ही अंदर अपने अंतर मन में विचार करते हुए जो घी का दीप प्रज्वलित किया है उसको आप जो कटोरी में आप मिट्टी लेके आए उस मिट्टी के ऊपर उस दीपक को रख दीजिए। उसके बाद आप आसन लगा करके नीचे बैठ जाएं। सफेद रंग का आसन हो तो बहुत ज्यादा अच्छा है, नहीं तो आप पीले रंग का आसन ले सकते हैं। पीले या सफेद रंग का आसन लेना है, क्योंकि पीला और सफेद रंग जो होता है ये शुक्र और गुरु का प्रतिनिधित्व करता है और विशेषतः दो ग्रह ऐसे होते हैं, इनकी कृपा से ही जल्दी से जल्दी शादी का रिश्ता पक्का होने का योग बनता है। सफेद या पीले रंग के आसन पर बैठ के आपको इस मंत्र को 108 बार करना होगा। क्लीम ओम नमः शिवाय, क्लीम ओम नमः शिवाय। इस मंत्र को 108 बार हाथों की उंगलियों पे काउंट करके कर सकते हैं, या कोई भी माला हो, रुद्राक्ष स्फटिक की माला हो सकती है, जो भी माला आपके पास अवेलेबल है आप उस माला से इस मंत्र को 108 बार करना। क्लीम ओम नमः शिवाय। इस प्रकार से 108 बार जब संपन्न हो जाता है, श्री हनुमान जी महाराज से महादेव भगवान भोलेनाथ के चरणों में अपने बच्चों के शीघ्र विवाह होने के लिए बारंबार अपने मन की अर्जी को, मन के भाव को उनके चरणों में रखना कि प्रभु जल्दी से जल्दी हमारा मनोरथ पूर्ण कर देना, हमारे बेटा या बेटी की जल्दी से जल्दी शादी का रिश्ता पक्का हो जाए, ऐसा आशीर्वाद प्रदान कर देना। प्रिय दर्शकों देखिए, इस प्रयोग को शनिवार के दिन आपको इस प्रकार से प्रारंभ करना है और फिर अगले दिन से जो आपने कटोरी रखी हुई है मिट्टी की, जो मंदिर से आप मिट्टी लेके आए, उस दीपक को हटा के, दीपक वही ले सकते हैं लेकिन पुनः उसमें बत्ती और घी डाल करके और दूसरे दिन इसी प्रकार से घी का दीप प्रज्वलित करें और अपनी मनोकामना के लिए प्रार्थना करते हुए बारंबार श्री हनुमान जी और भगवान भोलेनाथ के चरणों में कामना करते हुए इसी मंत्र को फिर अगले दिन भी 108 बार करना है। क्लीम ओम नमः शिवाय। ऐसा इस प्रयोग विधि को 21 दिन किया जाए। 21 दिन प्रतिदिन यदि इस प्रयोग विधि को अपनाया जाए तो निश्चित रूपेण बड़े से बड़ा विवाह दोष यदि बना हुआ होगा तो दोष दूर होगा, बड़े से बड़ा विवाह बंधन भी कटेगा। किसी भी प्रकार के ग्रह दोष के चलते यदि शादी नहीं हो पा रही तो उस ग्रह दोष से मुक्ति मिलेगी और जल्दी से जल्दी शादी का रिश्ता पक्का होने का अवश्य योग बन जाएगा। जब आपके 21 दिन कंप्लीट हो जाते हैं तो उसके पश्चात जो मिट्टी है कटोरी में, उस मिट्टी को बहते हुए जल में प्रवाह कर दें, या कोई ऐसा कुआं हो जिसमें जल है हमेशा, उस ऐसे कुएं में आप जल में उस मिट्टी को छोड़ सकते हैं, नहीं तो पीपल के पेड़ के नीचे आप उस मिट्टी को विसर्जित कर दीजिए। और ध्यान रखें, 21वां दिन जब आप पूर्ण करेंगे उस दिन गौ माता की सेवा अवश्य करें। भीगी हुई चने की दाल या गुड़ गौ माता को खिलाएं, हरी चारा, घास कुछ भी गौ माता को खिला के उसका आशीर्वाद लें और किसी भी ब्राह्मण को मंदिर जाकर के यथासंभव कुछ भी दक्षिणा देकर के उनका आशीर्वाद ले लें। इस प्रयोग को लड़का या लड़की स्वयं करें, नहीं तो मां कर सकती है, पिता कर सकते हैं अपने बच्चों के लिए। देखिए, बहुत लंबे चौड़े पूजा पाठ अनुष्ठान की आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी। ये छोटी सी प्रयोग विधि बड़े से बड़े शनि राहु से जनित दोष को नष्ट करके शीघ्र विवाह होने का अवश्य योग बना देगी। प्रिय दर्शकों, मेरे द्वारा आप अपने बेटा या बेटी की कुंडली का साइंटिफिक सटीक ज्योतिष विश्लेषण करवाना चाहते हैं, उनकी मैरिज के बारे में सटीकतापूर्वक जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, तो जो स्क्रीन पर नंबर दिया गया है आप मुझे यहां पे संपर्क कर सकते हैं, कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं फिर से निवेदन कर दूं, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि कुछ ऐसे दुखी परेशान माता पिता के समक्ष वीडियो पहुंचता है जो अपने बच्चों की शादी को लेकर के बहुत चिंतित हैं, और आपके शेयर करने से उनको लाभ होता है, उनकी कार्य सिद्धि हो जाती है, तो उनकी जो आत्मीयता है आपको बहुत आशीष प्रदान करेगी, बहुत दुआ देगी। तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर जरूर कर देना। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करना, और जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है, यदि हमेशा मेरे साथ जुड़े रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब अभी जरूर कर लीजिएगा। आज के लिए इतना ही था। देखते रहिएगा आप हमारा jyotish guru ji YouTube channel.